Hey guys what's up, good morning everyone. तो कैसे हैं आप सब लोग? Welcome back to your own channel Deepak Yadav science academy. Welcome to the daily current affairs video of first of October twenty twenty. तो गाइज आज है तारीख पहली October 2020 और है थर्सडे। देखेंगे आज के मोस्ट इंपॉर्टेंट Current Affairs को। आज की तारीख से जितने भी इंपॉर्टेंट Current Affairs बनेंगे उन सभी को हम लोग डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। और ये जो Video है सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट होने वाली है, तो एंड तक Video को देखो और फिर उसका बाद ही डिसाइड करना है कि हाँ भाई ये मेरे लिए कितनी इंपॉर्टेंट Video है। चलो आगे बढ़ते हैं। और आपको अगर Video की पीडीएफ चाहिए, इस लेक्चर की पीडीएफ चाहिए तो बिल्कुल मिलेगी। नीचे जाओ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोगों को Telegram link लिखा होगा, उस टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना, क्योंकि वहां पे आपको डेली बेसिस पे इन तीनों Video की जो है पीडीएफ आपको मिल जाती है। बहुत सारे बेनिफिट्स आपको उस चैनल पर मिल जाएंगे। ओके, अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो भाई किस देर, किस बात की देरी कर रहे हो, क्योंकि सभी चीज़ आपको यहाँ पे चैनल पे मिल रही है। तो नीचे सब्सक्राइब का बटन आ रहा होगा, सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन जरूर दबा देना ताकि आपके पास Video की notification daily time to time आती रहे। चलो आगे बढ़ते हैं और स्टार्ट करते हैं अपना Daily Current Affairs शो। और स्टार्ट होता है सबसे पहली न्यूज़ से, और सबसे पहली न्यूज़ हमारी नेशनल न्यूज़ है। ठीक है, नेशनल न्यूज़ क्या बोलती है, जो हमारा नाबार्ड बैंक है इसने एक अंडरटेक करा, एक कैंपेन कैंपेन चालू करने वाला है। दो October से कैंपेन चालू करेगा। किस चीज़ के ऊपर? सैनिटेशन लिटरेसी के ऊपर, यानी साफ सफाई के ऊपर एक कैंपेन चालू करा जाएगा। उसके बारे में बताया जाएगा कि भाई साफ सफाई रखो, हाइजीनिक रखो सारी चीज़ों को, ताकि आपको पास जो है कोई वायरस ना लग पाए और आप कोई बीमारी से ना गुजर सको। इस वजह से अपने पास और अपने आप को जो है साफ साफ सुथरा रखो। इसीलिए जो है ये कैंपेन चलाने वाला है हमारा कौन? नाबार्ड। अब नाबार्ड की फुल फॉर्म क्या है मेरे भाई, सबसे पहले जान लो, National Bank for Agriculture and Rural Development. ठीक है, तो ये अभी स्टार्ट करने वाला ये कैंपेन आपको पता है। और ये कैंपेन जो है स्टार्ट होगा कर्नाटका में, और स्टार्ट कौन सी तारीख से होगा? दो October से जो है ये कैंपेन स्टार्ट होने वाला है और छब्बीस जनवरी दो हज़ार इक्कीस तक ये कैंपेन चलेगा। ओके, सिंपल सा है। चलो फिर आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पे कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से क्या इंपॉर्टेंट हो सकता है इस Current Affairs से रिलेटेड। भाई सिंपल सा आपसे पूछ लिया जाएगा कि जो नाबार्ड है, that is National Bank for Agriculture and Rural Development, इसका चेयरमैन कौन है? इसका चेयरमैन है गोविंदा राजुलू चिंतला, यहाँ पे इसका चेयरमैन है। नाम याद रखना और इस चीज़ के बारे में आइडिया रखना। ओके, now हम नेक्स्ट अपना आर्टिकल देखते हैं। ये बोलता है जो आईडीबीआई बैंक है ये ऐसी पहली बैंक बन चुकी है जो कि जो डॉक्यूमेंट्स, अगर आपके कोई डॉक्यूमेंट्स होंगे बैंक में तो वो आपको मैसेज के थ्रू जो है सेंड कर देगी। देखो अब ये यहाँ पर एक चीज़ फिर से दिखाता हूँ, यहाँ पे एक एस एफ एम एस लिखा हुआ है, ये एक सिस्टम है। इस सिस्टम का नाम है स्ट्रक्चर्ड फाइनेंशियल मैसेजिंग सिस्टम। इसमें क्या होगा, जो आईडीबीआई बैंक है, अब आईडीबीआई की फुल फॉर्म क्या है? Industrial Development Bank of India. तो जो आईडीबीआई बैंक है, अगर आपके कोई डॉक्यूमेंट्स वगैरह हैं, कोई डॉक्यूमेंट्स क्रिएट होता है, तो वो क्या करेगी, मैसेज के थ्रू आपको डॉक्यूमेंट सेंड कर देगी और वो डॉक्यूमेंट्स एक पीडीएफ फाइल में होंगे और वो पीडीएफ फाइल एक एमबी की होगी। ठीक है, सिंपल सा है, एक एमबी की फाइल में आप लोगों को अगर कोई डॉक्यूमेंट्स हैं बैंक में तो वो आपको मैसेज के थ्रू सेंड कर दिए जाएंगे। लेकिन ये सारे बैंक की तरफ से फंडा नहीं है, ये बैंक कौन है? IDBI, okay, Industrial Development Bank of India, simple.
आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ से आपके लिए कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से क्या इंपॉर्टेंट हो सकता है, ठीक है, इसको स्किप करो इतना, ठीक है। नहीं, यहाँ से देखो आईडीबीआई के बैंक के चेयरमैन पूछ सकता है कि भाई who is the chairman of IDBI bank, और उसका नाम है मिस एम आर कुमार, ठीक है। उसके बाद पूछ लिया जा सकता है आपसे आईडीबीआई बैंक के एमडी एंड सीईओ कौन है, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर कौन है, वो है राकेश शर्मा। आईडीबीआई का बैंक हेडक्वार्टर कहाँ पर है, मुंबई महाराष्ट्र में इसका हेडक्वार्टर है, ठीक है। और उसके बाद आईडीबीआई बैंक टैगलाइन क्या है, bank for all, bank for all यानी कि सभी के लिए बैंक है, इसकी एक टैगलाइन है। उसके बाद नेक्स्ट जो हमारा Current Affairs है ये किस चीज़ के बारे में बोल रहा है, जो फ्लिपकार्ट है और बजाज अलायंस है, तो ये क्या कर रहे हैं, एक साइबर इंश्योरेंस कवर को लॉन्च कर रहे हैं। आपको पता है ये साइबर अटैक काफ़ी ज़्यादा देखा जा रहा है आज के टाइम पर। साइबर अटैक यानी कि कंप्यूटर्स के द्वारा लोगों के साथ फ्रॉड कर लिया जाता है। कुछ लोग एक्सपर्ट होते हैं जो कि कंप्यूटर में एक्सपर्ट होते हैं, वो हैकर वगैरह होते हैं, वो हैक वैक करके ना क्या करते हैं, फ्रॉड कर लेते हैं लोगों के साथ, उनका बैंक अकाउंट खाली कर देते हैं। तो ऐसा अगर यहाँ पर ऐसा कुछ देखा जाता है मार्केट में, कौन से मार्केट में, यहाँ पर आप लोगों को ध्यान रखना है इस चीज़ के बारे में, कौन से मार्केट में, ऑनलाइन फाइनेंशियल फ्रॉड्स में, यानी कि अगर ऑनलाइन आपके साथ कोई पैसे के साथ ये बवाल होता है, कोई पैसे के साथ ऑनलाइन अगर फ्रॉड होता है, तो उसके लिए इंश्योरेंस कवर आ चुका है। और वो इंश्योरेंस कवर कौन लेके आया है हमारा, फ्लिपकार्ट एंड बजाज अलायंस। तो इसको याद रखना यार, ये आइडिया याद रखना है इसके बारे में, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है। क्या हो गया अब यहाँ पे साइबर क्राइम है और साइबर अटैक से काफ़ी ज़्यादा देखे जाते हैं आज के टाइम पे, तो फ्लिपकार्ट इसके लिए इंश्योरेंस कवर लिया है कि भाई अब अगर आपके साथ कुछ होगा तो आप इसका इंश्योरेंस करा लो, आपका जो है कुछ पेमेंट वगैरह दे दिया जाएगा। ओके, नाउ अब कॉम्पिटिटिव वाले क्या पूछ सकते हैं भाई, एग्जाम्स में क्या पूछ सकते हैं। सबसे पहले भाई पूछ लिया जाएगा फ्लिपकार्ट का हेडक्वार्टर कहाँ पर है, सिंपल बेंगलुरु कर्नाटका में इसका हेडक्वार्टर है। सीईओ चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर कौन है, Kalyan Krishnamurthy. Bajaj Allianz general insurance के चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर कौन है, तपन सिंघल। और इसका जो यहाँ पे हेडक्वार्टर कहाँ पर है बजाज अलायंस का, वो है पुणे महाराष्ट्र में, ठीक है। चलो उसके बाद नेक्स्ट हमारा Current Affairs क्या बोलता है, ये एग्रीमेंट्स और मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग्स के ऊपर है। इसमें जो नीति आयोग है हमारा, नीति आयोग, ठीक है, अभी जो चल रहा है हमारा, इससे पहले क्या चलता था प्लानिंग कमीशन, ठीक है। तो नीति आयोग और एम्बेसी, जो नीदरलैंड की एम्बेसी है हमारी दिल्ली में, ठीक है, हर कंट्री की एम्बेसी होती है एक दूसरे कंट्रीज में, तो जो दिल्ली में नीदरलैंड की एम्बेसी है और नीति आयोग है, इन दोनों ने मिलकर साइन किया है स्टेटमेंट ऑफ इंटेंट SOI, यानी कि जो पर्यावरण है, एनवायरनमेंट है, उसके लिए ध्यान देंगे, उसके ऊपर ध्यान देंगे और अपना ग्रीन रिवॉल्यूशन के ऊपर काम करेंगे और सपोर्ट करेंगे डीकार्बोनाइजेशन को। डीकार्बोनाइजेशन यानी कि जो कार्बन एमिशन है वो कम से कम हो, जैसे कि फैक्ट्री से काफ़ी ज़्यादा धुएंधारी यहाँ पर निकलता है, धुआं वगैरह जो कि एयर को पॉल्यूट कर देता है, हवा में काफ़ी ज़्यादा प्रदूषण फैलता है कार्बन के द्वारा, ठीक है, ये जो कार्बन गैस होती है, तो इसको कम करने के लिए यहाँ पर जो है इन दोनों ने, इंडिया और नीदरलैंड की एम्बेसी ने जो है ये चीज़ साइन करी है। और साइन क्या साइन करा है, साइन ऑफ इंटेंट की इस चीज़ों को ये लोग सपोर्ट करेंगे और आगे बढ़ेंगे और जो एनवायरनमेंट है उसको प्रोटेक्ट करने के लिए जो है ये स्टेप उठाया गया है दोनों के द्वारा। ओके, अब कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से क्या इंपॉर्टेंट हो सकता है, सबसे पहले तो पूछ लेंगे कि जो नीति आयोग का चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर सीईओ कौन है, वो है अमिताभ कांत। प्राइम मिनिस्टर कौन है नीदरलैंड के, वो है मार्क रूट। कैपिटल क्या है नीदरलैंड की, वो है एम्स्टर्डम। करेंसी क्या इस्तेमाल होती है, वो होती है यूरो। सिंपल। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट करंट अफेयर क्या बोलता है अपॉइंटमेंट्स के बारे में कि भाई कहाँ कहाँ पर किस किस को अपॉइंट करा गया है, इसके बारे में पढ़ेंगे। तो जो फिल्म मेकर शेखर कपूर है, ठीक है, ये फिल्म बनाते हैं फिल्म मेकर शेखर कपूर, ये एफ टी I I के नए चेयरमैन बन चुके हैं। अब यहाँ पे एफ टी I I क्या होता है मेरे भाई, film and television institute of India, ठीक है, इसके नए चेयरमैन बन चुके हैं कौन, शेखर कपूर, ठीक है। नए चेयरमैन के लिए न्यू प्रेसिडेंट के लिए, एज अ न्यू प्रेसिडेंट इनको जो है अपॉइंट करा गया है इसके, ठीक है। तो इसके बारे में याद रखना, इसके बारे में आइडिया रखना। अब आपके लिए यहाँ पे कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से क्या इंपॉर्टेंट हो सकता है, क्या पहली बात तो पूछा जा सकता है film and television institute of India ये सेटअप करा गया था गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा इन विच ईयर, 1960 में जो है ये सेटअप करा गया। और ये छोड़ दो, ये बेकार है, ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। इसका वही है कि मतलब इसका प्रीमिसेस का स्टूडियो कहाँ पर है, वो पुणे में है, ठीक है, तो इसको स्किप कर सकते हो। नाउ नेक्स्ट आर्टिकल हमारे लॉकडाउन के हीरो, ठीक है, और अभी भी काफ़ी हीरो ही हैं बॉलीवुड एक्टर में। यहाँ पे आप देखोगे तो सोनू सूद, इनको ऑनर करा जा रहा है, सम्मानित करा जा रहा है एक special humanitarian action award UNDP के द्वारा, ठीक है। अब यहाँ पे यूएनडीपी क्या होता है, यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम, इनको एक अवार्ड देने वाला, ये ये सॉरी ये यूएनडीपी के अवार्ड से इनको सम्मानित करने वाले हैं, ठीक है, सोनू सूद जी को। क्यों? क्योंकि आपको पता है कोविड नाइन्टीन की सिचुएशन में जब हमारे कंट्री में लॉकडाउन लगा तो इन्होंने गरीबों की काफ़ी ज़्यादा हेल्प करी, बहुत ज़्यादा हेल्प करी, लोगों को अपने घर तक भेजा, ठीक है, मेडिकल फैसिलिटीज़ दी, फ्री एम्प्लॉयमेंट दिया, तो कोविड नाइन्टीन से लड़ने के लिए उन लोगों को काफ़ी सारी हिम्मत दी है। तो फिर आ, इसी वजह से जो है इनको ये अवार्ड दिया जा रहा है, इस अवार्ड से सम्मानित करा जा रहा है, तो इसको आप पढ़ सकते हैं, इसके बारे में आइडिया रख सकते हैं। ओके, आगे बढ़ते हैं। उसके बाद नेक्स्ट एक और अवार्ड है शांति स्वरूप भटनागर प्राइज 2020 का, ये भी अनाउंस कर दिया गया है, ठीक है। अब ये जो शांति स्वरूप भटनागर प्राइज है, ये रिसर्चर्स, साइंटिस्ट जो हैं, जो खोज करते हैं, उन लोगों को ये अवार्ड दिया जाता है। तो ये जो अवार्ड है अलग-अलग कैटेगरी के लिए सेटल अप करा गया है। वो कौन-कौन सी कैटेगरीज हैं, जैसे कि बायोलॉजिकल साइंस के लिए अलग अवार्ड यहाँ पे देखा गया है, केमिकल साइंस के लिए, यानी कि जो बायोलॉजिकल साइंस में अलग-अलग जो हमारे साइंटिस्ट कह लो या रिसर्चर्स कह लो, उनको दिया जाएगा, ठीक है। जो अलग-अलग कैटेगरी के रिसर्चर्स को अवार्ड दिया जाएगा, जैसे कि बायोलॉजिकल साइंस में हमारे दो पर्सन हैं, ठीक है, उसके बाद केमिकल साइंस में हमारे दो पर्सन हैं, और उसके बाद यहाँ पर अर्थ एटमॉस्फेयर में हमारे दो पर्सन हैं। तो इसके बारे में आप याद रखना, ये जो आप यहाँ पर हम लोग नहीं पढ़ ले, ये इसके बारे में आप पढ़ सकते हो, पीडीएफ आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगी और पीडीएफ में आप लोग पढ़ सकते हो, ठीक है। उसके बाद बुक्स एंड ऑथर्स के बारे में बात करें कि किस किस ने अपनी नई बुक को लॉन्च किया है, तो राजनाथ सिंह ने एक बुक को लॉन्च किया है जिसका नाम है a bucket of flowers. A bucket of flowers यहाँ पे इसका नाम है इस बुक का। इस किताब को लॉन्च करा गया हमारे डिफेंस मिनिस्टर, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह जी के द्वारा। तो ये बुक का टाइटल हमने समझ लिया। अब ये किसके द्वारा लिखी गई है, डॉक्टर कृष्ण सक्सेना के द्वारा जो है ये जो है बुक लिखी गई है। और ये जो डॉक्टर कृष्ण सक्सेना ये पहली लेडी हैं, ये ऐसी पहली महिला हैं, याद रखना पहली महिला हैं जिन्हों जिन्होंने जो है पीएचडी किया था 1955 में, 1955 में ये पहली महिला हैं जिन्होंने पीएचडी किया लखनऊ से, ठीक है। तो ये इसके बारे में आइडिया रखें, ये इंपॉर्टेंट है। उसके बाद इंपॉर्टेंट डेज को कवर करें, मेरा गले बैठ गया यार बोलते बोलते, काफ़ी सारे लेक्चर्स ले लिया आज सुबह से और अभी के टाइम पे देखो मेरा गला कैसा हो रहा है। चलो <laughs> कोई बात नहीं, इंपॉर्टेंट डेज़ के बारे में कवर करें तो क्या कौन कौन से इंपॉर्टेंट हमारे डेज़ हैं, इंपॉर्टेंट दिवस हैं। तो बात करते हैं सबसे पहले 30 सितंबर की। 30 सितंबर को इंटरनेशनल ट्रांसलेशन डे होता है, ठीक है। इंटरनेशनल ट्रांसलेशन डे से क्या फ़ायदा हो सकता है, देखो अब यहाँ पर दो पर्सन हैं, ये विदेश में रहता है, इसकी कुछ और लैंग्वेज है, यहाँ पर मैं हूँ, मेरी कुछ और भाषा है। अगर मेरे वर्ड्स को ट्रांसलेट कर दिया जाएगा इसकी भाषा में और इसके वर्ड्स को ट्रांसलेट कर दिया जाएगा मेरी भाषा में, तो हम दोनों एक दूसरे को समझ पाएंगे, नहीं समझ पाएंगे? बिल्कुल समझ पाएंगे। तो ये जो इंटरनेशनल ट्रांसलेशन डे है, इससे एक फ़ायदा ये है कि भाई लोगों के बीच में कोऑर्डिनेशन बढ़ता है, लोगों के बीच में जो है प्यार बढ़ता है, लोगों के बीच में बॉन्ड्स अच्छे होते हैं, लोगों के बीच में रिलेशंस ग्रो होते हैं। तो इसीलिए हम इंटरनेशनल ट्रांसलेशन डे मनाते हैं और ये 30 सितंबर हर साल मनाया जाता है। इसका थीम क्या है आपकी 2020 का, यानी कि कल हमारा निकल गया ये इंटरनेशनल ट्रांसलेशन डे। इसका विषय क्या था याद रखना मेरे भाई, finding the words for a world in crisis, यानी कि दुनिया के लिए वर्ड्स को ढूंढना, ये एक जो क्राइसिस ये प्रॉब्लम चल रही है इसके बीच, ठीक है, सिंपल है। उसके बाद कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से क्या इंपॉर्टेंट हो सकता है, सबसे पहले तो आपसे पूछ ही लिया जाएगा कि जो international federation of translator president है, इसके प्रेसिडेंट कौन है, केविन क्वर्क इसके प्रेसिडेंट हैं। और ये जो ट्रांसलेटर ये बॉडी है, फिर से इसके सेक्रेटरी जनरल कौन है, रियल पकेट इसके सेक्रेटरी जनरल है। सिंपल है। चलो आगे बढ़ते हैं और आगे आपके लिए कुछ भी नहीं है। यहाँ पे हो गया है हमारा लेक्चर एंड, और आपको मज़ा आया हो तो प्लीज़ लेक्चर को ज़रूर लाइक करें, और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे रेड कलर का बटन आ रहा होगा, सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि आपके पास वीडियो की daily notification time to time आती रहे। और पीडीएफ अगर आपको चाहिए, मैं फिर से बोल रहा हूँ कि आप टेलीग्राम पे जाओ, नीचे टेलीग्राम डिस्क्रिप्शन में नीचे टेलीग्राम का लिंक आपको मिल जाएगा, ज्वाइन कर लो उसे, आपको बहुत सारे फायदे मिलेंगे वहाँ पर। आज के लिए बस इतना ही, मिलेंगे आप लोगों से कल। आज के लिए bye bye, have a nice day.